एक प्रधानमंत्री के तौर पर, उसके पहले गुजरात के मुख्यमंत्री के तौर पर भी, और उसके पहले भाजपा के संगठन का काम करता था तब भी, बार बार झारखंड मुझे खींच के ले आता था, बार बार आने का मन करता था। ये आपका स्नेह, आपके आशीर्वाद ही है जिसके कारण ये भाव मेरे मन में हमेशा बना रहता है। यहां खूंटी में भी प्रधानमंत्री बनने के बाद ये मेरा दूसरा दौरा है। भाइयों और बहनों, पहले चरण में जिस प्रकार झारखंड के लोग वोट डालने मतदान केंद्र पर पहुंचे, भारी मात्रा में मतदान किया, उस प्रथम चरण के मतदान के लिए मैं झारखंड के उन मतदाताओं का भी अभिनंदन करता हूं, उनकी बहुत बहुत बधाई देता हूं। पहले चरण के मतदान से तीन बातें स्पष्ट हुई हैं। पहली, लोकतंत्र को मजबूत करने और राष्ट्र निर्माण में अपने योगदान के प्रति झारखंड के लोगों की आस्था अभूतपूर्व है। दूसरी बात, जिस प्रकार भाजपा सरकार ने नक्सलवाद की कमर तोड़ी है, उसे बहुत ही छोटे इलाके तक समेट दिया है, उससे डर का माहौल कम हुआ है, विकास का माहौल बना है। हालांकि 30 नवंबर को निराशा में डूबे लोगों ने, ऐसे लोगों ने जिन्हें झारखंड की जनता नकार चुकी है, पहले चरण के मतदान के समय यहां माहौल खराब करने की बहुत कोशिश की। पूरे देश ने इसे देखा है, लेकिन झारखंड के लोगों ने इन कोशिशों को नाकाम कर दिया।
आप बधाई के पात्र हैं। भाइयों और बहनों, पहले चरण के मतदान के बाद तीसरी बात ये भी स्पष्ट हुई है कि झारखंड के लोगों में भाजपा सरकार के प्रति, कमल के फूल के प्रति एक विश्वास की भावना है। ये भाव है कि झारखंड का विकास अगर कोई दल कर सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ भाजपा ही कर सकती है। यही भावना मुझे यहां खुट्टी में भी दिखाई दे रही है। साथियों, आज झारखंड के लोग ये देख रहे हैं कि दिल्ली और रांची में डबल इंजन लगाने से विकास की गति तेज भी होती है और स्थायी भी होती है। अर्जुन मुंडा जी ने सही कहा कि दिल्ली ने राज्य तक, गांव तक विकास को पहुंचाया और रांची की समय भाजपा सरकार ने उसे घर घर ले जाने के लिए पूरी जिम्मेवारी के साथ काम किया। और इसलिए यहां की जनता सहज रूप से कह रही है, सहज रूप से नारा बोला जा रहा है, झारखंड पुकारा भाजपा दोबारा, झारखंड पुकारा भाजपा दोबारा। भाइयों और बहनों, झारखंड के विकास के लिए भाजपा की वापसी जरूरी है। आज झारखंड के हर व्यक्ति को केंद्र और झारखंड सरकार की किसी न किसी योजना का सीधा लाभ पहुंच रहा है। बिना किसी वर्ग के भेदभाव के, बिना किसी जाति के भेदभाव के, बिना किसी पंथ के भेदभाव है, हर झारखंड वासी के विकास के लिए समान भावना से हम काम कर रहे हैं। सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास ही हमारा मूल मंत्र है। साथियों, आज उन क्षेत्रों में भी बिजली का तार पहुंचा है जिन गांवों में पहुंचना तक मुश्किल था।
आज वो क्षेत्र भी सड़क से जुड़ रहे हैं जहां कभी विरोधी दल के नेता झोंकते भी नहीं थे। आज उन जनजातीय क्षेत्रों में भी पानी की पाइप पहुंच रही है जिनको कांग्रेस जेएमएम की सरकार ने अपने हाल पर छोड़ दिया था। आज उन गरीब, पिछड़ों और आदिवासी परिवारों को भी अपना घर मिल पा रहा है जिनको कांग्रेस जेएमएम की सरकारों ने झोपड़ियों में रहने के लिए मजबूर कर रखा था। साथियों, 2015 में जब मैं खूंटी आया, यहां कोर्ट में सोलर पावर प्लांट का उद्घाटन करने का भी मुझे अवसर मिला था। तब तक यहां सौर ऊर्जा से बिजली का उत्पादन अजूबा लगता था, सपने सी भी लगती थी वो बात। लेकिन 5 वर्ष बाद आज झारखंड में करीब करीब 40 मेगावाट सौर ऊर्जा तैयार की जा रही है। इतना ही नहीं, छतों पर सौर ऊर्जा के पैनल लगाकर भी सस्ती और अच्छी बिजली आज यहां उपलब्ध हो रही है। अब तो गेतलसूद और धुरवा डैम पर देश का सबसे बड़ा तैरता सौर पावर प्लांट भी बनने जा रहा है। इससे यहां के गांव-गांव तक पर्याप्त और सस्ती बिजली पहुंचाने में मदद मिलेगी। साथियों, सौर ऊर्जा के साथ साथ यहां खूंटी को ओडिशा के पारादीप से पाइपलाइन से जोड़ा गया है। यहां IOCL का टर्मिनल भी तैयार हो चुका है। अब दक्षिण झारखंड को यहीं से तेल की सप्लाई होती है। इसी तरह डिफेंस यूनिवर्सिटी हो, नॉलेज सिटी हो, ऐसे अनेक प्रोजेक्ट इस पूरे क्षेत्र में शिक्षा, कौशल और रोजगार के नए अवसरों का निर्माण करने वाले हैं। भाइयों और बहनों, दिल्ली और रांची में भाजपा का डबल इंजन किसानों और आदिवासियों का जीवन आसान बनाने का काम कर रहा है। यहां के सभी किसान और खेती से जुड़े आदिवासी परिवारों के बैंक खाते में पीएम किसान सम्मान निधि के तहत सीधी मदद जमा की जा रही है। इसके साथ साथ छोटे किसानों के खाते में राज्य सरकार की तरफ से भी 5,000 से 25,000 रुपये तक अतिरिक्त दिया जा रहा है। वरना आपके पड़ोस में जहां भाजपा की सरकारें नहीं हैं, वहां की स्थिति आप देख लीजिए। वहां किसानों के साथ, आदिवासियों के साथ, पिछड़ों के साथ झूठे वायदे करके कांग्रेस और उसके साथी दलों ने सरकारें तो बना ली, लेकिन अब वादा पूरा करने से दूर भाग रहे हैं। उन राज्यों में झूठ बोल करके कांग्रेस वाले बैठ गए, लेकिन एक भी वादा पूरा नहीं कर पा रहे हैं। लोगों को सड़कों पे उतरना पड़ा है। साथियों, झारखंड ये भली भांति जानता है कि कांग्रेस जेएमएम की राजनीति छल और स्वार्थ की राजनीति है, जबकि भाजपा कर्म और सेवा भाव से काम करती है। लोकसभा चुनाव के दौरान जब हम आपके बीच आए थे, यहां अर्जुन मुंडा जी आपके पास आए थे, तो हमने आपके सामने कुछ संकल्प लिए थे। पीएम किसान सम्मान निधि का लाभ सभी किसान परिवारों को देने का संकल्प था। ये वादा हमने पूरा कर लिया। छोटे किसानों, खेत मजदूरों, छोटे दुकानदारों को 60 वर्ष की आयु के बाद पेंशन की सुविधा देने की बात कही थी, ये वादा भी पूरा कर लिया गया। बल्कि इन योजनाओं को भी यहीं झारखंड से ही लॉन्च किया गया था। पशुओं को मुंह और खुर की बीमारियों से बचाने के लिए मुफ्त टीकाकरण का अभियान भी शुरू हो चुका है। आदिवासी क्षेत्रों में एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल खोलने का राष्ट्रीय अभियान भी यहीं झारखंड से शुरू किया गया है। नक्सली हमलों में शहीद होने वाले पुलिस और केंद्रीय बलों के जवानों के बच्चों को स्कॉलरशिप देने का अहम फैसला भी लिया जा चुका है। इसका लाभ झारखंड में शहीदों के परिवारों को भी मिलने लगा है। ऐसे अनेक मुद्दों के साथ साथ दशकों से चल रही राष्ट्रीय समस्याओं के समाधान का संकल्प भी सिद्ध हो रहा है। जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 अब हट चुका है। अब केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर को विकास और विश्वास के पथ पर ले जाने की जिम्मेदारी आदिवासी अंचल में ही जन्मे पले बड़े उपराज्यपाल जी के कंधे पर है। इसी तरह राम जन्मभूमि को लेकर जिस विवाद को कांग्रेस और उसके सहयोगियों की सरकारों ने लगातार लटकाए रखा, वो भी शांतिपूर्ण ढंग से हल हो गया। और भगवान राम तो जब अयोध्या से निकले थे तब तो वो राजकुमार थे, लेकिन जब अयोध्या वापिस आए तो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम बन गए थे। ये कैसे हुआ? एक राजकुमार अयोध्या से निकलता है, 14 साल वनवास में रहता है और जब वापस लौटता है तो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम बन जाता है, क्योंकि 14 साल राजकुमार राम ने आदिवासियों के बीच में बिताए थे, आदिवासियों ने उनको संस्कारित किया। ये then है आदिवासियों की, ये योगदान है आदिवासियों का। और भाइयों बहनों, इतने लंबे काल से अटकी हुई चीजें जिसे अटकाने के लिए राजनीतिक स्वार्थ से प्रेरित लोगों ने अड़ंगे डाले, लेकिन हमने देश में शांति, एकता, सद्भावना के लिए समस्याओं का समाधान खोजने का प्रयास प्रारंभ किया और सफलतापूर्वक आगे बढ़ रहे हैं। ऐसे अनेक वादे जो हमने आपसे किए थे वो आज जमीन पर उतर चुके हैं। यही कारण है कि आज झारखंड को भाजपा पर भरोसा है, कमल के फूल पर भरोसा है। भाई और बहनों, भाजपा की केंद्र की सरकार और झारखंड की सरकार ने यहां के गांवों में, जनजातीय अंचलों में हमारी बहनों को सशक्त करने पर बल दिया है। और इतनी बड़ी तादाद में माताएं बहनें आशीर्वाद देने के लिए आई हैं, ये उसी का तो सबूत है।